स्कूल में दूर्बे बाहर सुपर मूल टेंगु को डॉर रीयो का बालबालिका नमस्ते नया पुस्ता माता पाएलाई स्वागत छा स्कूल र घर बालबालिका को लागी सब्पई भंदा सुरक्छित ठाउं मानीं छा तरे तेही स्कूल मा बालबालिका माथी योन दूर्बे बाहर हुन थाले बने क्योला ललीदपूर को योटा स्कूल का लेखा पाल लाई यस्ते आरोप लागे को सब्पई नया पुस्ता को टोली कार्तिक 39 गते ललीदपूर को लगन खेल को नेशनल चिल्रेन स्कूल मा पुगदा त्याहा को बातावरन निक्कै डर लाग दो थियो कोही रोई रहेका अनि कोही कराई रहेका स्कूल काई लेखा पाल मा थी पाज कच्च्यामा पुल्ने नौजणा बालीका लाई योन दुर्वे बहार गरेको आरोप लागे Да लेखा पाल मा थी एस्तो गंबीर आरोप लागे पसी इस्तो बातावरन श्रीजणा भय को थियो तर अहिले सम्मा उजुरी भने दुई जनाले मात्र दिये का सन गई को एक महिना देखी बिविन्ना खाने कुरा को लोग देखाई बाली का हरु मा थी लेखा पाले एस्तो दुर्बेबाहर भई रहे का कुरा खुले पसी सबै आक्विसित भई का थिये बिद्यालाई जस्तो सुरचित स्तान मा नहीं बाली का हरु मा थी एस्ता दुर्बेबाहर भई काले पनी कुरा धेरे गंबिर भई को हो एक जना पिर्डी चात्राले आफनाई स्कूल का सिचक बाट दुर्बेबहार भई को कुरा अभिभावकलाई भणे पसी कार्तिक 29 गते बिद्यालाई मा आतंकमा चिये को थियो ती बाली का मात्र होई ना नया पुस्ता को चोलीले अरू की ही बाली का हरूलाई पनी भेटे को थियो की भण्चन ता उनी हरू नद्यू को थियो थे खुर्ण भेटे, पहलए फ्रेंद्यानि भूने अर्दी का भिल थी नर्ट जा निवेलाई गालाई बोदै सब्सक्राइब करें देखें के चंद्रमा को आकारपनी सानो ठुलो हुन छाता सत्तरी बर्ष बची गयको कार्तिक 29 गते सुपर्मुन देखें को थियो सुपर्मुन येस बंदा अगी विक्रम संबत 2004 साल मा देखें को थियो अर्थात अर्शठी बर्ष अगारी एस्तो ठूलो चंद्रमा देखें को थियो अब एस्तो सुपर्मुन हेना अठारा बर्षा कुर्णपने बईग्यानी खरूले बताये गाशन। अब एस्तो सुपर्मुन हेना अठारा बर्षा कुर्णपने बईग्यानी खरूले बताये गाशन। अब एस्तो सुपर्मुन को बेला मा अठारा बर्षा कुर्णपने बईग्यानी खरूले बताये गाशन। अब एस्तो सुपर्मुन को बेला मा अठारा बर्षा कुर्णपने बताये गाशन। नजीक्र टाडा भयकाले बनी सानो ठूलो चन्रमा देखे बनी इसको आकार बने सदेई उस्तेई मुन्छ। नेपाल बातावरन पत्रकार समोह को प्रस्तुती मितिनी। मितिनी आजूर। बाल बाली का को इच्छा बिवाहा हैना सिच्छा। हरेक सनिबार बेलुका साथ कंद्र वजे। रेडियो सगर माथा समय देशका पचपन्ला रेडियो हरु बाठ एक साथ। यो रोग फईलावने लामखुटे पनी बड़ो अजीब किसिमको साथ। सफा पानीमा बस सा, 200 मात्री टोक साथ। डेंगु रोग को अपचार का लागी बाके जिल्ला को नेपाल गंज का अस्पताल हरुमा भर्ना होने बिरामी हरु को संख्या बर्दे गएको सा। एडिस एजिप्टाइज जातको लामखुटे को टोकाई बाठ डेंगु रोग हुन्छा। बाके तथा ओरपरा का जिल्ला बाठ कार्तिक 11 गते देखी 30 गते सम्मा नेपाल गंज का दुई अस्पताल मां 54 जाना डेंगु का बिरामी भर्ना भयका थिये। ती मद्दे 5 जाना बालबाली का थिये। डेंगु रोग सारने लामखुटे सफा पानिमा बस्ष अनि तेसले 200 मात्रे टोकने गर्ष डेंगु का बिरामी हरुमा 81 जोरो आउने धेरे टाउको दुखने आखाको गेडी तथा टाउको को पच्छिलो भाग दुखने, सरीर्मा बिमिराउने, रक्तस्राभ हुने, रमांग सपेसी, हार जोर्नी दुखने जस्ता लचेन हरु देखिन छु एस्ता लचेन दिखिये मा अस्पताल जानु पर्ष देंगु बाट बस्ने सबई भंदा र अस्टा गर्णु पर्ष देंगु का बिरामी को संख्या बर्ण थाले पसी, फेरी अंचल अस्पताल मा बार बेट को जुल सहीत को छुट्टे वार्ड खडा गरी उपचार को बेवस्ता मिलाईयेको सा नेपाल गंच का अस्पताल हरुमा डेंगु का बिरामी हरु बर्ण थाले पसी, कार्टमांडव इस्थित, इपिडियो मोलोजी तथा सरुवा रोग नियंत्रन महासाखा टोली नेपाल गंच पुगेको सा यह अधिक्यांग सार्फा थेरे बनना थेरे रोग बाटा चाने बसन शकेंचा रा लामभुटे को टोकाई बाटा बसन ने उपाया हुआ TVE South Asia बाट प्राप्त सामगरी दिखाउने क्रम्मां हामीले रियो सम्मेलन्ता का जन्मेका केही बच्चा को जिवनीलाई पच्छाई रहे का साउं तेही क्रम्मा अईले हामी नर्वे र भारत पुगे का साउं दैनीक 10 घंटा को शिफ्ट मा कामगरने बालकले बर्समा तीन लाख बट्टा बनाऊचन मत छोरीलाई कामा पठाउने जहानना तर गरीबीचा सबले पसिना बगाउने पर्षन पंजीका बाबु काली मुथुपने पठाका बनाऊचन रसायन मिशावने कामगरदा छालारा फोक्सो जुल्ची न गयकोले अईले अस्पताल पुगे का छन इनको उपचार खर्च जुटाउना यस परिवारले हर संभव संगर्च गरेको छा पंजीको परिवारलाई आट से रुपया खर्च गरना पनी मुश्किल परछा भारत सर्खार ले सोर बर्चसमा का बचालाई निशुलक सिक्षा को सुविदा दियेको छा तर जीवन को पहिलू प्राथमिक्ता खाना को बिशेय नहीं पर्दाचा इपंजीले कारखानामा काम नगरी स्कूल गई राखना पावलान की लोफोतेन टापू नोर्वेको उत्तरमा रहेको आक्टिक छेत्रमा पर्दाचा यो छेत्रका निवाशी हरू माचा को उपलवदतामा पूर्णता निर्वर्छान। यही ठाउमा एमेलियाको जन्मभायको थियो 1922 यहां माचा को उपलवदता घटेको छा किन भने बिदेशी माचा मारने हरको डूंगा आयरा यहांका माचा लाई जान्चन। एमेलियाका अविबाबक भने आवा बास्न गार हुने भो भने चिन्ता माचन। नर्वेका मचुआरा हरुले यहांको एकमात्र स्रोथ कर्माचा होरकाऊन र बचाऊन बर्शों देखी दुखा गरी रहे काशन। यूर्योपियन हरुका लागी वारेंट समुंद्र खुला गरे देखी तीनियरू आयरा सबई कर्माचा लई जाना थाले काशन। अमेलिया का परिवार सय बर्श देखी यही टापुमा बसते आयका छन। तरा आउने 20 बर्शमा मुश्किल बढ़ने छा। एमेलियाले परिवार को परमपरा धालनीन्र, धनी पश्चिमी देश का दुर्गम बाशी हरुपनी संकटमा परलांता। अहिले उन्नाइस से पंचानब्य भायो, हमें तामिल नादू आयका छों। यहां पंची तीन बर्शकी बहें। इनका पिता हाले बिते का छन। एक मैना पुगे पची सरकारी अस्पताले अबर नर्सिंग हों मा उपचार गरना लई जाओ भने। आमी खर्च गरना सकते न थे। तेसे ले उनलाए घर ले आयों। केई दिन पची उनी बिते। दुख घटे को जस्तो ठानेर इनका हजुर बुआले पनी काम मा जाना छाड़ी दिये। अब यस परिवार नाई शगावना सकती ना। मेरो स्था बुडोर कम्जर भायो। पंजीले पटा का कारखाना बात मुक्ती पाउना का लागी। उनलाई मदद गरना उनकी आमा मात्र बागी रहे की छेन। सन उन्नाईशे पंचानवेमा जस्तिन र उनका परिवारला छुट्टी मनावदे गरेका ब्यलामा भेटाय। उसको माला के मन पर्शा बने उनलिस चल्छा। काईने काई भाला अद्मी पने बागी जा। वो की होई ना ता जस्तिन? होई ना। यहां बर्णवेद र अल्प संख्यक गोराहर को साशन समाप्त भायको चार बर्स पूरा भाय। जस्तिन को परिवार मा के परिवर्द ना आये था? मानिसले एक अरकालाई है ने द्रिष्टकों। मानिसरु मिलेर पस्न चाहांचे। देशलाई क्रियासिल रहोष र राजनितिक ब्यवस्ता कायन रहोष एकली अरकालाई दुश्मन देखनू अनि अरको समवर्का मानिसरु महाबद मा सुन बुजिस्त भन्नेजस्ता प्रविति छाडे का चन। देशलाई सुन्दर इस्तल पनावन मिलेर प्रयासिगरी रहेका चन। अहिने खासमा इने परिवर्थान आयका चन। हस अब बिदा होने बेला भयो। हामरो कारेक्रम तपाईलाए कस्तो लाग देईसा हामिलाए पक के लिखन होला। कारेक्रम नया पुस्ता रेडियो सगर माथा एक से दुई थपलो चार मेगा हर्जमा हर एक सनी बार साज 6 बजे रे नेपाल भरी का 60 ओटा रेडियो स्टेशन बाट सुन्न और 12 ओटा टेलिविजन बाट हेर्न पनी सकन हुन्छा। और को साथा फेरी बेटनू पड़ सला। बाई!